दोस्तों सब्सक्राइब करें मुगार 247 को दबाएं इस बेल आइकन को और देखें हमारी वीडियो सबसे दाएं विटामिन D हमारे सरेश के लिए बहुत इंपोर्टेंट होता है और इसका सबसे चस्त्रोत दूप है विटामिन D का लेवल कम होने पर हड्यों को नुक्सान पहुसता है हाला कि यह विटामिन दिल, मस्टिक्स और पतिरच्षत तन्तिक के लिए भी उतना ही महत्तपूर होता है है तक्षबर्ट के अनुसार साल में कम से कम 40 दिन में 40 मिनट तक रोजाना दूप की रोशनी में चरूर रहना चाहिए D तरीका उत्पादन, सूदे के प्रकास नहीं होता है D टूप जहां भोजन से प्राप किया जा सकता है मगर आज कोई बीजिस सेड्डूल के कारण सभी धूप में नहीं बैट पाते और कुछ स्त्रोथ हैं जिनके वजह से आप विटामिन दी पा सकते हैं विटामिन दी के अस्त्रोथ हैं सूरज मुखी के बीज जिनमें ना केबल विटामिन D3 बलकि मोनोनी सर्चूरेटिड वशा और प्रोटीन भी भरबूर मात्रा में होती हैं कॉर्ड लीवर और यह तेल कॉर्ड मचली के जुगर से प्राप्त होता है और सेहत के लिए बेहद अच्छा माना जाता है इससे जोडों की दर्द को कम करने में मदद मिलती है और इसे कैपसूल या तेल के रूप में भी प्रियोग किया जा सकता है मश्रूम यदि आपको मश्रूम पसंद है तो आपको विटामिन D भरफूर मात्रा में मिल सकता है सूके सी टेक मश्रूम विटामिन D भी के साथ सत्व विटामिन B के भी सांदर्स त्रोथ है जिनमें कम कैलोरी होती है और इन्हें जब चाहें तक खाया जा सकता है न्यूस डेक सोना मिस्ट्रा ओंका 24-7 नई दिने कर तक खाया जाए होगा जाए हो भी विटाए होगा जाए होगा होगा जाए हो घए होगा है